सभी को नमस्कार। आज की जो वीडियो है वो शामलात देह जुमला मालकान जुमला मालकान व दिगर हकदरान अराजी हसद रसद जुमला मालकान मुश्तरका मालकान इस प्रकार की ज़मीनों के बारे में है भाई। उससे पहले जो चैनल पर पहली बार आए हैं भाई चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक लाइक करो। बात शुरू करते हुए पिछले साल सात चार दो हज़ार बाईस को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, जिसमें 1992 का जो रूल बनाया था शामलात देह के ऊपर, उसकी वैलिडिटी दे दी थी। उन्होंने कहा था भाई जितनी भी पंचायती ज़मीनें हैं जो शामलात देह है, सबका जो है इंतकाल सरकार के, ग्राम पंचायत के, म्यूनसिपल कमेटी के नाम किया जाए। और उसके लिए जो है ना दो पत्र जारी किए थे, एक इक्कीस जून 2022 को और एक अठारह आठ दो हज़ार बाईस को। और उसके बाद काफ़ी हलचल मच गई थी कि भाई, क्योंकि लोग पचास पचास साल से घर बना कर रह रहे थे, कई कई पीढ़ी हो गए थे कब्जे ने, और वो एकदम से कहाँ जाओगे, पूरा हंगामा मचा था। मैंने भी इस पर काफ़ी बोला था। लेकिन और उसके बाद कई जगह जो है ना इसमें नोटिस इशू हुई, कई जगह नाम उतार दिया गया, तो उसके खिलाफ जो है ना लोग कोर्ट में गए। और जो ये केस आज उसी का दिखा रहा हूँ, हाई कोर्ट का डिसीजन आ गया अब इसमें सात दो को रिजर्व किया था और डेट ऑफ डिसीजन सत्रह तीन को ये डिसीजन दे दिया है। इसमें जो है ना छिहत्तर एप्लीकेशन लगी थी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से, क्योंकि जो बाधित होगा भाई वो कोर्ट में तो जाओगा। ताकि किसी की तीन पीढ़ी की ज़मीन ने सरकार ने कहा गया महाराज चढ़ गई, कई तो मोल ले रहे हैं, रजिस्ट्री हो रही है इन ज़मीनों की, और टुकड़े हो रहे हैं आपस में, पीढ़ियों से बट रहे हैं। अगर आपस में उन्होंने बांट ली, आगे टुकड़े कर दिए, रजिस्ट्री कराई सरकार ने, कुछ रेवेन्यू कोर्ट ने भी रजिस्ट्री कराई है। तो उसके लिए जो है ना ये आप देखो छिहत्तर पिटीशन थी, डबल बेंच का मामला था, सुरेश्वर ठाकुर जज, जस्टिस कुलदीप तिवारी, ये एडवोकेट की लिस्ट है। काफ़ी बड़ा मैटर था इसलिए ज़्यादा है। तो ये मैं पहले कहा है भी सारी जो कॉमन क्वेश्चन है इसलिए सारी को जो ना एक ही ऑर्डर के साथ डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता है। फैक्चुअल ग्राउंड, अब पहली बात बताइए भी ग्राउंड की है। The writ petition belong to state of Haryana, भाई जो रिट पिटीशन है हरियाणा और पंजाब से बिलोंग करती है। They are aggrieved by the execution instruction, यानी कि जो इंस्ट्रक्शन दी थी इक्कीस छः को और अठारह को, उनसे एग्रीव्ड हो गई, ये कोर्ट में आए हैं। By the respective state government for the purpose of purported implementation of the judgment dated सात चार दो हज़ार बाईस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, यानी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो इंस्ट्रक्शन जारी किए गए उनके खिलाफ जो है ना ये हाई कोर्ट में आए हैं। अब इसमें दोनों ने, हरियाणा पंजाब ने दोनों ने इंस्ट्रक्शन जारी की थी, इसलिए दोनों का केस सेम सुना गया एक साथ ही।
अब state of Haryana, the state of Haryana firstly issued instruction dated इक्कीस से दो हज़ार बाईस। ये सभी डीसी को भेज दी गई थी भाई इक्कीस से दो हज़ार बाईस को। काफ़ी बड़ा लेटर है, बड़ी वीडियो हो गई। इसमें मेन वो था भी जितनी भी इस प्रकार की जुमला मालकान या शामलात देह हैं, जुमला मालकान व दिगर हकदरान अराजी हसद रसद जुमला मालकान, मतलब जिस प्रकार ये मैं जो वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये जितनी भी ज़मीन थी ना, इनका कहा था कि भाई सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ गया है, इनका सबका जो है ना इंतकाल सरकार का चढ़ाया जाए, ग्राम पंचायत का चढ़ाया जाए और इस पर कब्जा लिया जाए, इनको जो है ना खाली कराया जाए। इस प्रकार के आदेश इसमें दे दिए गए थे। तो उसमें लेकिन थोड़ी बहुत कसर रह गई, एक भाई एकदम तो नहीं नाम तर्ज के, तो इसलिए बाद में जो है ना अठारह आठ दो हज़ार बाईस को एक नोटिफिकेशन और किया। उसमें कहा कि भाई इनको सीधा मत चढ़ाओ इंतकाल, पहले इन पर नोटिस दो इनको और इनका जवाब आ जाए जब सिविल कोर्ट में कार्रवाई करो और उसके आधार पर जो है ना कार्रवाई आगे बढ़ती है। ये किया था। उसके बाद इसी प्रकार के लेटर पंजाब ने भी इशू किए हैं, जो आप स्क्रीन पर देख सको हो। ये पंजाब स्टेट के भी सेम थे, उन्होंने भी कहा था भाई ये, ये इंस्ट्रक्शन जो है ना लागू करो। पंजाब के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेटों ने भी जारी किए थे इसी प्रकार के। तो उस पर जो है ना कोर्ट ने पूरी बहस सुनी है और पुराने, और कोर्ट ने साथ में देखो बड़ी हो जाएगी वीडियो इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ। कोर्ट ने साफ साफ ये कह दिया भाई सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पर हम नहीं बोल सकते, जो उन्होंने कर दिया वो फाइनल है, 1992 का रूल लागू रहेगा। लेकिन सवाल ये है कि सरकार ने इसको सही तरीके से लागू किया नहीं किया, क्योंकि जो कोई भी आदेश है उसका एक लिमिटेशन होती है, वो पीछे से लागू हो गया उस डेट से। अब एक सवाल तो ये था भाई बानवे से लागू होना चाहिए, बानवे का रूल है तो यो अड़तालीस के इकसठ के जो कंसोलिडेशन एक्ट थे उनको कैसे चैलेंज कर सके है, वो नहीं हो सकता। और अब क्या था, तीन पीढ़ियों से ज़मीन चल रही, बानवे में एक रूल पास करके थोड़ी ले सके हैं, उसके खिलाफ था। कोर्ट ने जो है ना सभी पक्षों की सारी बात सुनी है, आखिर में ये कहा है अभी सरकार ने बिना सोचे समझे इसको जो है ना लागू कर दिया, इस प्रकार आप इसको नहीं कर सकते, आपके लिए कुछ टर्म एंड कंडीशन हम बनाओगे और आपने उनके अनुसार जो है ना सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन लागू करना है। देखो डिसीजन तो लागू करना है करना है, ये कोर्ट ने कभी नहीं कहा डिसीजन तो लागू होगा, लेकिन कुछ शर्तें हैं, इनका कंक्लूजन मैं ही बता दूँ जो कंक्लूजन दिया है, अगली वीडियो में कभी ऑर्डर भी बताऊंगा ऑर्डर क्या है। नंबर एक, एग्जीक्यूटिव इंस्ट्रक्शन डेटेड इक्कीस छः दो हज़ार बाईस, अठारह आठ दो हज़ार बाईस, issued by the state of Haryana and dated ग्यारह दस दो हज़ार बाईस, issued by state of Punjab wherein ownership rights. भी ये तीन नोटिस करे थे, दो हरियाणा के एक पंजाब के, जिसके अंदर ownership rights of the land in question, जिसमें कि जो मिल्कियत थी वो क्वेश्चन की गई थी, are sought to be transfer, वो ट्रांसफर की जानी थी in favour of gram panchayat municipalities through executive fiat.
Are held to be contrary to the very scheme of state statute statute and are hereby quashed. यानी कि जो ये थे, ये सारे, ये तीनों ऑर्डर क्वेश किए जाते हैं। यानी जो इंस्ट्रक्शन दी थी जिनके अनुसार म्यूटेशन वो कर किए जा रहे थे, कैंसिल कर कर दोबारा सरकार को चढ़ाए जा रहे थे, वो वो लेटर ही क्वेश कर दिए। फिलहाल किसी का कोई म्यूटेशन चेंज नहीं होगा। इन इस प्रकार शामलात और जुमला मालकान वालों के लिए अच्छी खबर है ये बहुत। ये जो है ना लेटर ही क्वेश कर दिए हैं, अब इनको दोबारा से इंस्ट्रक्शन जारी करनी पड़ेगी। Particularly in view of the fact that these executive instruction cannot result into arbitrary cancellation of valid title over the properties. यानी कि ये मनमानी तरीके के नियम माने गए सरकार के। अगर आपने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को ठीक तरह से लागू नहीं किया, उन्होंने क्या कहा, आप उसके अनुसार लागू करो। और इसके लिए accordingly the state of Haryana as well as Punjab shall give effect. वो जो है ना, जो जजमेंट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को उसको इफेक्ट देंगे भाई, वो लागू तो करेंगे इन द फॉलोइंग मैनर, लेकिन इस मैनर में लागू करेंगे। ये सुनने वाली बात है। ए, एक पहला point, where the lands continue to be seen shown as reserved for common purposes, यानी जहाँ पर कोई ज़मीन शामलात दे के रूप में दर्शाई गई है शुरू से, कॉमन पीपल होता है आम आदमी के यूज के लिए, वेदर यूटिलाइज्ड और अनयूटिलाइज, चाहे वो यूटिलाइज की हो गई या अनयूटिलाइज हो, यानी बरती जा रही हो ना बरती जा रही हो, the ownership of such land shall vest in the gram panchayat और the municipalities as the case में, यानी उनकी जो है ना ओनरशिप पंचायत के पास रहेगी या म्यूनिसिपलिटी की कमेटी के पास रहेगी एज the case में भी, चाहे जो भी केस हो, जो यानी कि जो लगातार जो है ना कॉमन पर्पजेज के लिए शो की जा रही वह ज़मीन जो है ना ग्राम पंचायत के अधिकार क्षेत्र में रहेगी, यानी उनका म्यूटोल उनका म्यूटेशन उसका चढ़ेगा, इंतकाल चढ़ेगा। हाउएवर, अब आगे क्या कहते हैं बी पॉइंट में, if the land which were proposed और shown to be reserved for common purposes have been partitioned, यानी कोई ऐसी ज़मीन है जो कॉमन पर्पजेज के लिए शो की गई है और रिजर्व है उनके लिए, यानी आम आदमी के इस्तेमाल के लिए, have been partition, लेकिन उसके टुकड़े कर दिए गए हैं अमंगस्ट दी प्रोपराइटर, जो उसके मालिक हैं, यानी क्योंकि शामलात में को उनको मालिक का खाने में चढ़ जा है, प्रोपराइटर्स में उनके जो भी मालिकान है ना उनके टुकड़े हो गए उसके, और उन्होंने अपने बंटवारा कर लिया और रीडिस्ट्रीब्यूटेड, और दोबारा उसका जो है ना आपस में उन्होंने बांट लिया among them under the consolidation scheme. कोई भी कंसोलिडेशन जो स्कीम आई, चाहे अड़तालीस की चाहे इकसठ की, उसके अंतर्गत जो है ना उस ज़मीन को बांट दिया गया। Such land are held to have never come under the management and control of gram panchayat. जो लैंड इस प्रकार की ज़मीन जो कभी भी ग्राम पंचायत के मैनेजमेंट या कंट्रोल में नहीं आई, and thus ownership in relation thereto does not vest in gram panchayat by virtue of the provision. तो उन्होंने कहा कि जो कभी इनके अंडर आई ही नहीं, उसको जो एक्ट बनाया था एक्ट नौ ऑफ उन्नीस सौ बानवे, उसके तहत नहीं लिया जा सकता। ऑल्सो गिन इसी प्रकार पंजाब का एक्ट था 2007 का, rather has only prospective effect, यानी उन्होंने कहा उसका जो है ना प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होगा, यानी आगे उसका इफेक्ट होगा, बानवे से पहले उसका इफेक्ट नहीं होगा। अगर पीछे से किसी को चल रही है और उन्होंने बांट ली है आपस में और उसके टुकड़े करा लिए, रजिस्ट्री करा ली है, तो उस पर कोई प्रभाव नहीं होगा। तो कुल मिला के एक पॉइंट थी क्लियर। तभी बानवे से पहले अगर किसी के न का टुकड़े हो गए हैं, ज़मीन बांट ली है, चाहे कंसोलिडेशन में, चाहे कोर्ट ऑर्डर से या किसी और कारण से, या पंचायत ने बांट दी हो, कई कारण होते हैं, उनको जो है ना वो इसमें बंटवारे में नहीं आएंगी, नौ बानवे के इसके अंतर्गत नहीं आएंगी। It does not erode the validity made order either by the judicationally, या फिर किसी कोर्ट ने ऑर्डर ना किया हो या किया हो competent courts और by the empowered revenue authorities whereby petitioner and partitions and redistribution of land are made may be even from the common pool. यानी साफ कर दिया भाई चाहे तो किसी रेवेन्यू अधिकारी ने बांटे हो या सरकार ने बांटे हो या किसी कोर्ट के अधिकार से, कोर्ट के ऑर्डर से बट्टे हो, तो वो इसके प्रोविजन में नहीं आएगी और बानवे से पहले पंचायत के अंदर वो ना आई हो कभी भी, यानी पंचायत ने उनका इस्तेमाल ना किया हो। एक तो पॉइंट ये क्लियर हो गया। सी पे है the gram panchayat of the municipality shall be at liberty to approach the competent court. आगे कह दे भाई जो ग्राम पंचायत है या म्यूनिसिपल कमेटी है उसको ये आज़ादी रहेगी कि वो कंपिटेंट कोर्ट में केस दायर करे, court of law for vesting the vesting of ownership rights in them in respect of the land. यानी इस प्रकार की जो जमीन है उसके लिए पंचायत जो है ना कोर्ट में केस करे और तब उनके नाम वो चढ़ाया जाए जब कोर्ट उसमें ऑर्डर करे that there is serious dispute, कि भैया सीरियस डिस्प्यूट्स है और पंचायत को जो है ना इस ज़मीन की ज़रूरत है और वो चाहते हैं भी इसका जो है ना इंतकाल पंचायत के नाम किया जाए, कोर्ट अगर ऑर्डर करे तो उसका चढ़ाया जाए। As to whether the same had been reserved for common purposes and were distributed returned amongst the proprietary through an order of a competent court और ऑफ एनी कंपिटेंट स्टैट्यूटरी अथॉरिटी। यानी कि पंचायत का अधिकार है कि वो इस प्रकार की ज़मीन के लिए कोर्ट में केस कर सकती है और कोर्ट अगर चाहे तो उस ज़मीन को भी बाकी पंचायत के अधीन दे सकता है। डी पे where there is no dispute in respect of land, जहाँ पर कोई विवाद नहीं है डिस्प्यूट पर ज़मीन पर reserve for common purposes and the manage management and control whereof had been transfer to the gram panchayat under section तेईस ए ऑफ the उन्नीस सौ अड़तालीस एक्ट। भाई जो ज़मीन उन्नीस सौ अड़तालीस में पंचायत को दे दी गई और कोई भी डिस्प्यूट उस पर नहीं है। Ownership of such land shall vest in gram panchayat municipality, जो ना उनका इंतकाल जो है ना ग्राम पंचायत को चढ़ाया जाए। In view of the fact, ये फैक्ट देखते हुए that provision like Haryana act नौ उन्नीस सौ बानवे have been declared intra Vires by the honourable Supreme Court, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसले को देखते हुए उसकी ओनरशिप पंचायत को दी जाए। In the case of land which at one point of time were shown or proposed to be reserved for common purposes, यानी इस प्रकार की ज़मीन जो किसी एक समय पर, किसी एक टाइम पे, एक पॉइंट पे वो प्रपोज टू बी रिजर्व, यानी वो शामलात देह में दिखाई गई है, बट have been returned, लेकिन उसके बाद जो है ना उसमें जो उसका स्टेटस है वो चेंज कर दिया या बदलाव कर दिया गया, वापस दे दी गई और रीडिस्ट्रीब्यूटेड और दोबारा से उनको बांट दी गई अमंगस्ट दी प्रोपराइटर जो मालिक हैं under the orders of revenue court, यानी कि कोई रेवेन्यू कोर्ट ने ऑर्डर किया, कंसोलिडेशन ऑफ ऑफिसर ने ऑर्डर किया और management and control of land was never transfer to the gram panchayat under section तेईस ऑफ उन्नीस सौ अड़तालीस, such land also can not be automatically presumed to have vested, यानी इस प्रकार की ज़मीन भी जो गलती से या किसी कारण से एक बार शामलात देह लिखा गया लेकिन बाद में उन्हीं जो प्रॉपरेटर थे उन मालिक थे उनको बटी गई और वो ही लगातार उस पर कब्जा है, वो ज़मीन ऑटोमेटिक पंचायत के नाम नहीं जाएगी, उसके लिए पंचायत को कोर्ट में जाना पड़ेगा, कोर्ट अगर ऑर्डर करेगी तो उनको हो सकता है। Where land falling in the category as illustrated in the direction number B and E above have been sold or resold, यानी जो ज़मीन जो बी में और ई में आती है, यानी कि टुकड़े हो गए जिसके बेच दी गई, सोल्ड एक बार बेच दी गई या रीसोल्ड और उसके बाद आगे फिर बेच दी गई, to bonafide purchaser after due diligence and for valuable consideration the title or possessory right of such bonafide purchaser shall remain unaffected, यानी किसी ने कोई ज़मीन ले ली या खरीद ली उनका भी जो है ना अनअफेक्टेड रहेगा, इस रूल के कारण उनका टाइटल चेंज नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने तो भाई खरीदी ही किसी से और किसी कोर्ट के या पंचायत के या कमेटी के किसी न किसी के या रेवेन्यू ऑफिसर के ऑर्डर से, तहसीलदार या डीआरओ जो भी होते हैं उनके ऑर्डर से उसने खरीदी है, तो उस पर इसको इस फैसले का कोई इफेक्ट नहीं होगा। सेव एंड एक्सेप्ट जो ना except when the sale deed in the their favour are set aside, यानी अगर कोर्ट सेट असाइड कर देता है ना उनकी सेल डीड को, बाई चांस जैसे पंचायत चली जा कोर्ट में और कोर्ट उन्हें उसके हक में दे दे पंचायत के, तो भाई वह उनकी रजिस्ट्री कैंसिल होगी, उनका म्यूटेशन कैंसिल होगा, लेकिन ऑटोमेटिक रूप से कैंसिल नहीं होगा। तो भाई काफ़ी बातें हैं, मैं छोटी ही खोल करके बता दूँ भाई। फिलहाल जो ऑर्डर जारी किए थे सरकार ने, दोनों ऑर्डर वापस हो गए हैं, फिलहाल आपकी ज़मीन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। एक पॉइंट तो ये। दूसरा उन्नीस सौ बानवे के रूल का जो है ना लागू होगा उन्नीस सौ बानवे से ही, उससे पीछे ये लागू नहीं कर पाएंगे। पीछे अगर कोई ज़मीन शामलात देह है, किसी का कब्जा है, बट गई है या उनने टुकड़े कर ली है या किसी कोर्ट से उनके नाम आ गई है, उस पर कोई भी कार्रवाई सरकार नहीं कर सकती। सरकार केस कर सकती है, पंचायत केस कर सकती है, म्यूनसिपल कमेटी केस कर सकती है। अगर कोर्ट में वो जीत गई तो वो उनके नाम नहीं आएगी, ऑटोमेटिक नाम नहीं आएगी। जिस ज़मीन पर कोई विवाद नहीं है वो ऑटोमेटिक पंचायत के नाम आ जाएगी। बाकी न्यू है ज़मीन इस प्रकार की बहुत से फिलहाल आप लोगों के लिए एक राहत की बात से ऑटोमेटिक एक आदेश से नहीं आएगा, इसके लिए अलग से इसमें फैसले बीच में लिखा भी है कोर्ट ने अभी हम हर केस का फैसला अलग होगा, क्योंकि हर प्रकार का सबकी ज़मीन का मुद्दा अलग अलग है, एक केस से सबका निपटारा नहीं हो सकता। तो कुल मिलाकर भाई जिसके खिलाफ ग्राम पंचायत केस करे या सरकार करे वो अपना बचाव करो, अगर वो इन पॉइंट पर खरा उतरता होगा तो वो उसकी जीत हो जाएगी भाई, वो उसकी बच जाएगी। फिलहाल किसी का म्यूटेशन कैंसिल नहीं होगा, ना किसी की ज़मीन पर सरकार कब्जा कर पाओगी। धन्यवाद।